देर श्रीन, बहुत स्रावर्थ आपका मेरे चैनल मैसमीर प्रदीप में, इसे मैं हम लोग त्रिकोड मीती पर बात, अरे सारी, जमेट्री पर बात कर रहा हैं, तो जमेट्री पर तमाम छोटी-छोटी बात ही कर रहे हैं आप से, अभी हमने रेखा कौन के बारे में बात किया बावबूज के बारे में बात किया, अब जो है, जमेट्री के अंदर जाने कोशिस कर रहा हैं, अंदर जाएंगे तो सबसे पहले आपको त्रिभूज मिलेगा, ट्रेंग्ल्स, तो ट्रेंग्ल्स के अंदर बड़ी प्रापार्टी पाई जाती है, एक एक करके कुछ कर लिए तो समलों की जिमेट्री का एक बड़ा बड़ा वाकाम खतब होगा 60% कर खलब कबर होगा तो चलिए अब हम त्रभूज के बारे में बात करते हैं कि त्रभूज क्या होता है ट्रेंगल पर बात आती है तमाम बहुत छोटी-छोटी बाते हैं हम कहते जाएंगे आप च कि रेखा खंडों से गेरी एक बंद आकर्ती त्रभूज कालाती है आप सोच रहे होगे कि ये क्या हूने बोल दिया पता है S.A.C को सलेवा सही एसासी कोशन आया था कि एक त्रभूज बनाया जा सकता है तीन बिंदूओं से, तीन रेखाओं से, तीन रेखा खंडों से, इन में से कोई ने तो आपका उत्तर होता है तीन रेखा खंडों से, क्योंकि रेखा से आप तरभूज नहीं बना सकते रेखा बहुत बड़ी होती है, रेखा के इस्तेमाल करने के लिए आप उसका खंड करते हैं, टुकडे करते हैं, और तब रेखा का इस्तेमाल कर पाते हैं, तो ध्यान रखेगा, रेखा से आप डिजाइन नहीं बना सकते हैं, रेखा खंडों से डिजाइन बनाते हैं, ठीक है कि बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ी होती है, सुचे, और छोटे कोण के सामने की भुजा छोटी होती है, देख रहे हैं, कोई एक तरहुज बना लेजिए, देखो, मैंने बना लिया, तो देखो, ये सबसे बड़ा कोण ये है, तो इसके सामने की भुजा सबसे बड़ी होगी, देखो, सबसे छोटा कोण ये है, इसके सामने की भुजा देखो छोटी है, यानि कोण का उसके भुजाओं के साथ ये संबन बनता है, कि बड़े कोण के सामने भुजा बड़ी होती लिए और छोटे कोड़ की होती है. अब गर हम पॉइंट करें, कह सकते हैं कि किई तरभुज का जो भहीच कोड कोड़ होता है.. उसके सुदूर अंता कोडों के योगे बराबर होता है.. मतलब यह कहने कोशिज कर रहे है.. कि अगर जैसे कोई तरभुज है इसका यह बहुत कोड है इसका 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 इस तरभुज आप जानते हुए तीन बंदू से मिलाते हुए, तीन एक खन जोडते हैं और तरभुज बन जाता है तरभुज के अंदर जाते हैं तो आपको मिलता है कि तरभुज के केंदर कितने होते हैं आओ तेखते हैं तरभुज के केंदर आप बता सकते हो कि त्रभुज के कितने केंदर होते हैं चार केंदर होते हैं त्रभुज के चार कौन कौन से होते हैं आई देखते हैं सबसे पहले आपको मिलेगा अंता केंदर अंता केंदर जो होता है इसको अंगरेजिम कहते हैं इन सेंटर यह क्या होता है अब इसमें आप जरूर लिख लिए क्योंकि यह बहुत बड़ी प्रापाटी है ध्यान में रखेंगे क्योंकि जो कठीन स्वाल बनाए जाएंगे तो यह कुछ कहेंगा ने खालिक है लेगा इस तर्भुज का अंता केंदरी है और पर केंदरी है इनके बीच म कोड सम्दुभाजक कोड सम्दुभाजक जिस बिंद पर मिलते हैं जिस बिंद पर मिलते हैं कोड सम्दुभाजक जिस बिंद पर मिलते हैं उसे हम अंता केंदर बाते हैं मैं एक बना के दिखा हूं आपको हिंदी लिखने से अच्छा होगा कि आपको इसको देख लिजाइ और इस कैंदर का संगण करेंगे तो ऐसे बनाएजे. तो देख रहे हैं आप इस विंदु पर तीनु जब आप दही आके चांद मिर बन जाता और इस केंदर की इक और बड़ी खास्यत होती हे है कि इसी केंदर से यह बर्थ नहीं कि ढूद आप से पूछा जाए कि बताईए अन्ताह केंद्र खीचना है आपको अन्ताहबृत खीचना है तो क्या करें तो आप बताओगे कि पहले उसका अन्ताह केंद्र ढूड़िये और अन्ताह केंद्र से उस केंद्र से जब आप सरक्री बनाओगे तब अन्ताह केंद्र बन इक तिर्भुज के भुजाओं के सम्दुभाजक जिसेविंद पर मिलते हैं, भुजाओं के साइड बैस्टर जहां मिलेंगे वहाँ पर बनेगा आपका ये परिकेतर, तो को साइड बैस्टर कैसे करते हैं, आप जानते होंगे, आधे साधिक दूरी लेकर दोनों तरफ चाप लगाएंगे तो एक रिखा ऐसे बनेगे एक इधर ते आएगी एक इधर ते आएगी तो जहां पर काट रहा होता है यह होता है सरकम संटर और सरकम संटर की खासियत यह होती है कि इससे परिविर्थ खीचा जाता है परिविर्थ धान दीजेगा इसके पहले वाला जो था इन स एक और बात, अगर समकोर्त्रफुज है, तो समकोर्त्रफुज का परिकेंद्र उसके कण के मध्य बिन्दु पर होता है, अगर आप ध्यान से देखे इसको, एक मैंने समकोर्त्रफुज बनाया, अगर पूछा जा कि इसका जो है, परिकेंद्र कहां मिलेगा, तो इसका जो मध अभी आपको सर्किल की और बात याद आएगी, मैंने एक सर्किल बना दिया, क्या आपको एक लाइम याद है, कि किसी विर्थ उत्व खला की अच्छा नहीं बना और बढ़िया बना दें, आप जानते होंगे, किसी अर्धिविर्थ में बना हुआ त्रभुष संकोर्थ होता ह तो जब सर्किल बताएंगे, तो उस पर हम चर्चा करेंगे, यह जान लिए किसी संकोर्थ भुष का जो बरी केंद्र होता है, वो उसके कर्ण के मंदेविन पर होता है, इस पर अब तक कई सवाल बन चुके हैं, आप चली तीसरे केंद्र पर बात करते हैं, तीसरा केंद्र ह आपका केंद्रक, केंद्रक उसे इंगलिस में कहते हैं, सेंट्राइड यहां माध््धिकाएं मिलती हैं, कटान बिंदो, उनकी माद्धिकाओं का जो कटान बिंदू होता है वही आपका केंद्रग बन जाता है देखिए यह रहा अब माद्धिका क्या होती है अंगरेजी में से मेडियन काते है किसी त्रभुज के सीर्स से किसी त्रभुज के सीर्स से अब यह हो गया कि जहां तीनों माद्धिकाओं मिलती है उस बिंद को हम कहते है केंद्रक अब इस केंद्रक की खासियत क्या होती है खासियत यह है कि इस माद्धिका को यह दो अनपाते एक में माड़ता है इस सद्य हो सकते होता है अब इसको देखेंगे तो ये भी दो अनपाते एक होगा और मज़ेदार बात ये है कि आपका जो अगर संभाहो तरभुज मिल ला है तो संभाहो तरभुज में जो छोटी वाली पुजा है यह आपका अंताइबर्त बना देती है और यह बड़ी वाली गुजा परिवर्त बना देती है लेकिन यह समभाहु तर्भुज में हो सकता है बाकी सम्में नहीं हो सकता तो केंदर के बारे माप जांगे कि किसी तर्भुज के माद धिकाएं जिस बिंद पर मिलती है उसे हम कें केंदर से मात देखाएं दो अनुपाते एक में विभाजित होती हैं आगे देखी केंदर के बाद चवथा है केंदर उसको कहते हैं और्थो सेंटर और्थो सेंटर को हिंदिम कहते हैं लंब केंदर लंब केंदर और्थो सेंटर ये क्या होता है और्थो सेंटर होता है किसी त् से यानि किसी त्रभुष से सर्ट इस बिंद पर मिलते है उसे हम परीकेंद्र गहते हैं अभी एक स्सीम कोश्चन बना था, जिसमें ये पूछा गया था कि समकोर तर्भुच का लंब केंदर कहा इस्तित होता है, किसी समकोर तर्भुच का लंब केंदर कहा इस्तित होता है, तो आप आओगे समकोर तर्भुच का लंब केंदर उनकी समकोर बनाने वाली भुजाओं क यहाँ के दालते तो यहां भी 90 डिगरी बन जाता, त्याद आपका बन जाएगा इसत्री नाम के अंदर आपको आपकोज मेंसे इक सर्वांग समता, एक छोटा सा हेडिंग है, उसको कहते है सर्वांग समता, सर्वांग समता, कंगूरेंसी कहा जाता है, जरतल, आज का समय है, गडित को बिवहारिक बनाना बहुत जरूरी है, जिससे आप जन जीवन में गडित दिखाई पड़े, एक समय था, हम आपको सर्वांग समता के बारें को बात कर रहे हैं, इसमें क्या होता है कि दो तर्भुज, कम से कम किन इस्थितियों में दोनों तर्भुज को हम समान रहते हैं, सर्वांग सम क्या होता है, पहले ये जालेगे, सर्वांग सम, यानि अगर एक डिजाइन पर कि अधर वाली हर्थेली ना दिखना चाहिए, समान रेडियस के सर्किल सर्वांगसम होते हैं, समान साइड वाले वर्ग जितने होते हैं, वो सब के सब सर्वांगसम होते हैं, समान जो है भूजा वाले जंबाहु तर्भूज एकदम सर्वांगसम होते हैं, तो सर्वांगसम अ क estás आपा।्ट, लेक्षालियु आपा किन किवहांता छोड़ाय। जब कि इस नदी की चौड़ाय बतादें म问 ऐज्टने किनॉ पानी में जाएं मैं खने रॉधर बिनन नापे बता देंगे और एक्जरक्स हाई हुगा। सब्सक्राइब करना था लोग एक्तम हैरान होगे इसे कैसे बता देंगे भाई उसने कहा हाग को मैथमेटिक साती थी उसने क्या किया वहां कर राजा ने का लू ठीक हम भी देखते हैं इतनी बचोड़ी नदी की चोड़ाई उसे ग्याद करनी थी वुट नदी किनारे आया इ यहां पर उसने तलाव साहभ उसके ठीक सामने खड़ा होगए हगा, थीक सामने उसके ठीक सामने खड़ा होगए, अब जो है जमीन पर यह नाप करके पैदल चला, यहां तर। 100 मिटर उसके पास मीतर था शा कि नइन था कष़ बास लगा दिया यहां पर उसके बाद फिर यह नीचे जाना सुर कर दियो वापस जमीन पर चित्र बन रहा है अभी आप देखिए सरवागसम किसे कहते हैं इसको और बीच में करते हैं अब क्या हो इतक कहां तक नीचे जाएगा देखता जाएगा कि तिरची जो रहे यह बास और यह बास जब एक सीधर क्या आपके सामने दो त्रुफू दिख रहे हैं आप जानते हैं कि 90 डिगर है आप जानते हैं कि पूरा सो मीटर था पचास पर निशान लगाया है इसका मलब यह साइड यह साइड बराबर है और यह जानते हैं कि यह दोनों कोड सिर्शा भीमुकोड होंगे सिर्शा तो जो नदी की चोड़ाई है वो यहां जमीन पर उसने नाप करके तैकर दिया, यही नदी चोड़ाई है और पाया गया तो सत्य पाया यहें सरवांगसम की पहचान, यानि इसका बिवहारी क जान, ऐसे क्या होता है कि हम लोग किताबों में पढ़ लेते, मुने उसको आपका बढ़ता चला जाएगा, आईए दिखते हैं, सरवांगसमता क्या है, कुछ चार नियम बनाए गए है, एक नियम है, S, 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 उसको कहते हैं, भूजा, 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 हमने भूभू भूली तिया, इसका मतलब क्या हुआ, अब मैं लिखता नहीं हो, ऐसे बोल दे आपके पास, और लिखा जाएगा इसे, किसी तर्भूज की तीनों भूजाएं, किसी अन्य तर्भूज की तीनों संगत भूजाओं के बराबर, जिस संगत क्या होता है, यह भूजा इसके बराबर हो, यह भूजा इसके बराबर हो, और यह भूजा इसके बराबर हो, अगर किसी तरभुज की तीनों भुजाएं, किसी अन तरभुज की तीनों संगत भुजाओं के बरावर हो जाएं, तब दोनों तरभुज को सर्वांगसम कहा जाएगा, और सर्वांगसम का सिंबल यह होता है, दोनों तरभुज को सर्वांगसम कह सकते हैं, अब यह एंगिली संगि यह एक्जेक्टली सेम कह सकते हुआ यानि इस डिजाइन को इसको पर रखा जा तो पूरी तरह ढख लेगा तो यह पहला तरीका था भुजा-भुजा-भुजा दोसरे तरीके में जाएंगे तो वह होता है SAS यानि Side Angle Side यह क्या होता है भुजा-भुजा-भुजा इसका मतलबी हुआ कि किसी त्रहुज की दू भुजाएं और उनके बीच का कोड किसी अन्य त्रहुज की दो संगत हो जाओं तथा उनके बीच के कोड के बराबर हो जाएं तब भी दोनो त्रहुज को सर्वांग साम कहा जा सकता है मतलब यह हुआ कि अगर यह भुजा इसके बराबर हो जाए और यह भुजा इसके बराबर हो जाए जान दिजेगा दोनों भुजाएं और उनके बीच का कौण अगर ये बराबर हो जाए तो भी आप कह सकते हैं कि दोनों तर्भुज सरवांगसम है कैसे? क्योंकि ये अपने आप बराबर हो जाए को कुछ का निक जरुवत नहीं पड़े गया कि अगर किसी तर्भुज की दो भुजाएं तथा उनके बीच का कौण किसी अन्य तर्भुज की दो संगत हो जाओं तथा उनके बीच के कौण के बराबर हो जाएं तब ही दोनों तर्भुज के सरवांगसम कहा जा सकता है तीसर तरीका जवाब का होगा वो है A.S.A. देख लिजे, अगर किसी तर्भुज की दो कोण, मतलब ये कोण इसके बराबर हो जाए, ये कोण इसके बराबर हो जाए, और ये भुजा इसके बराबर हो जाए, यानि किसी तर्भुज की दो कोण तथा उसके बीच की भुजा के बराबर हो जाए, तब भी दोनों तर्भु जो है वो है RHS RHS आप देखोगे इसको आप कहोगे कि Right Hand Side लेकिन Right Hand Side नहीं है इसका नाम है Right Angled Hypotenuse Side Right Angled Hypotenuse Side यह दरस्त समकोर तरहुज पर बनाय गया आइए देखते हैं इसका क्या नियम है कि अगर कोई समकोर तरहुज है तो अगर किसी समकोर त्रभुज का कण तथा उसकी समकोर बनाने वाली कोई भुजा किसी समकोर त्रभुज का कण तथा उसकी समकोर बनाने वाली कोई भुजा किसी अन्य समकोर त्रभुज के कण तथा समकोर बनाने वाली संगत भुजा के बराबर हो जाए संगत भुजा के बराबर हो जाय तब ही दोने तरभुज को सरवांग सम कहा जा सकता इसको थोड़ा दिर देखेंगे तो आपको लगेगा कि इसमें कॉन सी बात ही तो सायप सायप जैसी बात हो गई अच्छा बताइगे, अगर मालो यह 13 है और यह 12 है, तो यह भी 13 है, यह भी 12 है, अब तो पाइथा गोर्ण से पूछोगे तो भी इसको 5 बता देंगे, 13 स्क्वार, 119, 12 स्क्वार, 14, तो यह भूजा हो जागे, यह भूजा पांच हो जागे, यह भूजा पांच हो जागे, य तो इस तरह से कोई बड़ी चीजे नहीं है लेकिन अब जानना जरूरी इसलिए है कि जब डाइगा जो पुश्चन बनेंगे तो इनी ट्रम्प और आधारी सवाल बनेंगे तो ट्रम्प का पर्चे आप से होना बहुत जरूरी है हम धिरे जरे करके ऐसे सारी चीजे आपके प बाकी है पुट्टी लगना बाकी है प्राइमर होना बाकी है पेंट होना बाकी तब चमाक आएगी तो मैं पर्यास कर रहा हूं एक तरफ से आप लोग बिना धार खुए हुए एक एक वीडियो को ढंक से देख लीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कर ये मस रहिए मिलते ह झाल झाल झाल